नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Local18, मैं आपके साथ विनय अग्निहोत्री। आज हमारे साथ जुड़े हुए हैं क्यूआर स्टाफ के को फाउंडर Arvind Pandey ji. Sir, बहुत बहुत स्वागत है न्यूज़ पर।
Thank you Vinay.
कैसी शुरुआत होती है आपकी क्यूआर स्टाफ की, इसके बारे में बताएं, कैसे आइडिया आया?
अ, सबसे पहले देखा जाए कि अ, मैं कंप्यूटर साइंस ग्रेजुएट हूँ, तो ऐप बनाना मुझे आता है। और मतलब जो सबसे पहले जो हम हमने जो स्टार्टिंग करी जब कॉलेज गोइंग ही था, फोर्थ ईयर में था, तब हमने जो सबसे पहले लाइक आइडिया आया कि क्यों ना डिजिटल इंडिया हो रही है, सब जगह डिजिटल हो रहा है, तो कुछ ना कुछ हम ऐसे प्रोडक्ट के ऊपर, कोई सर्विस के ऊपर काम करें। तो हमने उस समय पे जब मैं फोर्थ ईयर में था तो फ्रीलांसिंग का काम करता था, वेबसाइट बनाता था, डिजिटल मार्केटिंग का काम करता था। उसके बाद फिर ये हुआ कि हमने जो मेरे जो बचपन के फ्रेंड है चंदन जी, उनके साथ मिलके हमने सॉफ्टवेयर कंपनी की स्थापना करी, टैकल पर टेक्नोलॉजीज। उस बिजनेस को हमने रन करा, काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला मार्केट में, कई क्लाइंट से मिला, लोगों से मिलने का मौका मिला। वहाँ से हमें ये ऐसा लगा कि एक बहुत बड़ी गैप है मार्केट में, जो कि है स्टाफ मैनेजमेंट का। लोग आज भी 2023 के अंदर हम देखें तो आज भी लोग अपने स्टाफ को अटेंडेंस रजिस्टर के थ्रू मैनेज कर रहे हैं। तो ये देखा जाए कि इसके साथ दूसरी प्रॉब्लम क्या है कि जो स्टाफ है, मतलब उनके यदि हम प्रॉपर पेरोल उनका रिकॉर्ड नहीं है, उनकी सैलरी स्लिप नहीं है, तो वो जो कहीं ना कहीं जो स्टाफ है वो आज लोन भी नहीं ले पाते हैं। क्यों? क्योंकि उनके पास डॉक्यूमेंट्स ही नहीं है। तो उस केस में क्या होता है कि वो सेठ साहूकार से लोन लेते हैं, एक, एक लोन ट्रैप में वो कहीं ना कहीं फंस जाते हैं। तो हमने एक डिसाइड किया कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म हम बनाएं जहां से ना केवल जो बिजनेस ऑनर है वो अपने स्टाफ को मैनेज कर पाएँ, फील्ड स्टाफ को मैनेज कर पाएँ, एक बहुत ही सिंपल ऑन क्लिक्स पे मोबाइल ऐप के थ्रू। साथ ही साथ वो अपने जो वहाँ के लाइक जो उनके स्टाफ हैं वो भी अपनी सैलरीज वगैरह को बहुत ही आसानी से वो देख पाएँ, साथ ही साथ उनके डॉक्यूमेंट प्रॉपर हो, सो that उनको लो-, लोन वगैरह मिलना काफ़ी आसान हो। और दिस is how हमने क्यू आर स्टाफ की स्थापना आज से लगभग डेढ़ साल पहले करी और आज क्यू आर स्टाफ के लगभग 3500 प्लस बिजनेसेस हैं जो क्यू आर स्टाफ को यूज कर रहे हैं अक्रॉस इंडिया।
बात करें कि आपने क्यूआर स्टाफ कंपनी बनाने के लिए कितना इन्वेस्टमेंट किया होगा?
इनिशियली जो हमारा ऐप डेवलपमेंट में लगभग जो इन्वेस्टमेंट आया वो एट लाख रुपीज़ का आया। शायद ये मैं कहीं और से बनवाता तो लगभग 15 लाख 20 लाख रुपए लग जाते, लेकिन वो हमें मिनिमम इसलिए लगा क्योंकि हमारी ऑलरेडी डेवलपमेंट टीम थी, तो डेवलपमेंट के थीम जो हमारी जो मेन जो इन्वेस्टमेंट रहा वो सैलरीज का रहा, तो लगभग 7 से 8 लाख रुपए हमने इस प्रोडक्ट को बनाने में लगाया।
अगर बात करें कि ये भी सर्विस जो है कौन-कौन से सेक्टर के लोग आपका सर्विस ले रहे हैं, तो इसके बारे में बताएंगे।
इसमें जो सबसे ज़्यादा जो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ हैं, जहाँ पे ब्लू कॉलर वर्कर्स ज़्यादातर काम करते हैं, वो हमारे ऐप को यूज़ कर रहे हैं। सेल्स एंड मार्केटिंग एजेंसीज हैं, वो इस ऐप को यूज़ कर रहे हैं क्योंकि उनको, उनके लिए जो फील्ड स्टाफ वाला जो फीचर है हमारा, कि लोग अपने फेशियल डिटेक्शन के थ्रू अपनी अटेंडेंस फील्ड में कहीं भी मार्क कर पाते हैं। साथ ही साथ उनको पूरा लोकेशन भी मिल जाता है हमारे ऐप के ऊपर कि एक कोई हमारा फील्ड सेल्स का बंदा है तो उसको यदि वो दिन भर में 25 किलोमीटर रनिंग कर रहा है तो 25 किलोमीटर हमारे ऐप के ऊपर दिख रहा है। उसमें ये भी कैलकुलेट हो रहा है कि उसको फ्यूल का कितना रीइंबर्समेंट मिलना चाहिए। तो ये इस फीचर की वजह से जो सेल्स एंड मार्केटिंग एजेंसीज हैं वो बहुत ही ज़्यादा इस ऐप को यूज कर रहे हैं।
अच्छा, आप जो आपकी सर्विस है इसका प्रोसेस क्या है अगर हम बात करें कि इससे आपका अगर सर्विस लेना है तो?
हमारा ऐप बेस्ड अप्रोच है। हमारे ऐप को लोग इंस्टॉल करते हैं, वो इंस्टॉल लोगों को पता हालाँकि सोशल मीडिया के थ्रू चलता है, वेबसाइट के थ्रू चलता है, पर कहीं से भी वो एक यूज़र वो हमारे ऐप के ऊपर आता है, अपने बिजनेस को रजिस्टर करता है, फिर अपने स्टाफ को रजिस्टर करता है, वो वन बाय वन भी कर सकता है। साथ ही साथ बल्क इंपोर्ट का भी फीचर है हमारे में, तो वो अपने सारे ही स्टाफ को इकट्ठे एक बार में भी ऐड कर सकता है और अगले दिन से वो अपने स्टाफ को मैनेज करना स्टार्ट कर।
फीस क्या होगी सर आपकी इस फी ऐप की बात करें?
हमारा जो एक बेसिक प्लान है वो 300 पर रुपीज़ पर स्टाफ हम पर ईयर हम चार्ज करते हैं। लगभग तीन सौ रुपये पर ईयर एक स्टाफ के लिए पे करना पड़ता है। यदि आपकी दस स्टाफ है तो लगभग तीन हज़ार रुपये आपको सालाना पे करना पड़ेगा।
इस कंपनी में अभी और कितने मेंबर होंगे जो आपके साथ जुड़े हुए हैं?
अभी लगभग हम लोग एक छः से सात लोगों की टीम है जो हमारे हैं। इसके अलावा कुछ इंटर्न्स हैं जो हमारे साथ काम कर रहे हैं। साथ ही साथ हमारी स्केल की प्लानिंग चल रही है, तो अभी हम सेल्स और जो मार्केटिंग का जो वर्टिकल है वहाँ पे हम एक्सपेंड करने वाले हैं बहुत ही जल्द।
सर ऐसे जो है जैसे कि आप बता रहे थे कि कुछ और जो कंपनियाँ हैं जो आपकी सर्विस ले रहे हैं, कुछ कंपनी का नाम बताएंगे, कौन कौन सी कंपनी आपकी सर्विस ले रही
इसमें जैसे एक मैं कुछ प्रीमियम क्लाइंट्स में बताऊं तो पार्ले एग्रो है जो हमारे ऐप को यूज़ कर ली है, क्रॉम्पटन यूज़ करी है, एच यूज़ कर रही है, ये कुछ बड़े नाम हैं जो ऑलरेडी हमारे ऐप को यूज़ कर रही है।
है? सवाल ये आपकी कंपनी का सालाना टर्नओवर क्या होगा अगर बात करें तो?
अभी जो हमारा स्टार्टअप है, हम लगभग डेढ़ साल ऐप को हुए, उसमें से लगभग छः महीने पहले हमने ऐप को लॉन्च करा है। तो इन जो छः महीनों में जो हमारा रेवेन्यू है लगभग टेन लाख रुपीज़ का है। हमने दस लाख रुपए रेवेन्यू जनरेट किया आखिरी छः महीनों में।
इस डेढ़ साल के अंतराल में आपको किसी प्रकार से गवर्नमेंट से ये फंडिंग हुई है अगर हम बात करें तो?
डेफिनेटली पहला सपोर्ट मैं बताऊं कि गवर्नमेंट का जो स्कीम है इंक्यूबेशन सेंटर्स का, बीनेस्ट भोपाल में हम इंक्यूबेटेड है, हमारा स्टार्टअप इंक्यूबेटेड है, तो वहाँ से काफ़ी सपोर्ट मिला है, मेंटरशिप मिली। इसके अलावा जो एमपी का स्टार्टअप सेंटर है जो भोपाल में न्यू मार्केट में उनका मेन ऑफिस है, वहाँ का एक स्कीम है कि रेंटल सब्सिडी का, तो उससे हमें बेनिफिट्स मिला, लगभग पाँच हज़ार पर मंथ हमारी सब्सिडी आती है ऑफिस में। इसके अलावा जो स्टार्टअप इंडिया का स्कीम है, startup India seed fund scheme S I F S S, वहाँ से हमें ट्वेंटी लाख रुपीज़ का फंड अप्रूव हुआ है, तो वो हमें बेनिफिट एक मिला है। इसके साथ ही अभी रिसेंटली दो दिन पहले हमारा एस टी पी आई का चुनौती फाइव पॉइंट ओ एक प्रोग्राम था, उसमें सिलेक्शन हुआ है। तो उसमें ऐसा है कि तीन इंटर्न्स की सैलरी वो हमारे वो पे करेंगे, सो that हम प्रोडक्ट को और भी ज़्यादा यूज़फुल और फीचर वाइज और अच्छा बना पाएँ।
कुछ अगर स्ट्रगल स्टोरी बताना चाहेंगे, आप झारखंड से बिलोंग करते हैं, झारखंड से भोपाल के बीच।
यार झारखंड के एक बहुत छोटे से गांव, जो शायद दो किलोमीटर, मतलब हमारा जो घर भी है वो इको जोन में आता है, तो लाइक जंगल से बहुत ही सटा हुआ है मतलब हमारा घर। तो मतलब बचपन में देखा जाए कि चाहे वो खेती करना हो या इवन जंगल से लकड़ियाँ लाना हो, ऐसे काम भी हमने करा हुआ है, खेत का सारा काम किया हुआ है। वहाँ से फिर ऐसा हुआ कि हमें इंजीनियरिंग कुछ मतलब एक फ्रेंड के साथ हमने प्लानिंग करी ट्वेल्थ के बाद कि यार भोपाल देखने चलते हैं, कॉलेजेस देखने चलते हैं। यहाँ आया तो फिर ऐसा हुआ कि कॉलेज अच्छा लगा, फिर मैंने पापा से रिक्वेस्ट करी तो बहुत ही मेहनत करके उसने जहाँ तहाँ से पच्चीस हज़ार रुपये जुगाड़ किए सो that मैं एडमिशन ले पाऊँ। उसके बाद फिर लोन वगैरह का प्रोसेस हुआ तो जहाँ से मेरी इंजीनियरिंग हुई। उसके बाद ऐसा हुआ कि कॉलेज दिनों में भी बहुत अच्छी स्थिति नहीं रही मेरी। वहाँ पे भी कई बार ऐसा होता था कि हमें रात में कैटरिंग का काम करना पड़ता था, चार सौ रुपये मिलते थे उसमें, चार सौ में भी से पचास रुपये जो बंदा हमें लेके जाता था वो रख लेता था। तो मतलब रात में हम कैटरिंग का काम करते थे, प्लेट उठाने का काम करते थे। तो मतलब वहाँ से हमारा थॉट प्रोसेस, मतलब मैं मैसेज भी देना चाहूँगा कि कोई भी काम छोटा नहीं होता है। मतलब यदि आप किसी भी लेवल पे कुछ भी आप काम कर रहे हो, बस आपका विजन ये होना चाहिए कि आपको जाना कहाँ पर है। वो काम हमने करा। कार क्लीनिंग का हम काम करते थे, सुबह सुबह घर जाके हम कार क्लीन करते थे। कॉलेज साढ़े आठ बजे होता था हमारा, उससे पहले हम कार क्लीन करके आ चुके होते थे। तो इस तरीके से हमने स्टार्ट करी। उसके बाद जो स्टार्टअप किया 2017 दिसंबर में, उसके बाद भी जो फेज़ रहा लगभग एक से डेढ़ साल काफ़ी स्ट्रगलिंग रहा। देन फिर कोविड आया और कोविड में लाइक देखा जाए तो थोड़ा सा आईटी कंपनीज को काफ़ी सपोर्ट मिला, क्योंकि लोग डिजिटलाइज होना स्टार्ट कर दिए, लोगों को समझ में आने लग गया कि एक डिजिटल प्लेटफॉर्म पे होने की क्या इंपॉर्टेंस है। तो वहाँ से कहीं ना कहीं काफ़ी अच्छा पुश मिला और धीरे धीरे हम मेहनत करते गए और आज इस लेवल पे हम पहुँच पाए।
मैंने सुना कि आपकी सर स्कूटर वाली कहानी क्या थी, अगर थोड़ा इसको बताना चाहेंगे आप तो।
यार <laughs> जब मैं ना फोर्थ ईयर में था और तो उस समय क्या हुआ कि एक मैंने मयंक फ्रेंड था, मैं नाम भी बता दूँ, तो उससे हमने ना पाँच हज़ार रुपये में स्कूटी खरीदी, वो रोडियो। तो यदि आप में से किसी भी ऑडियंस के पास रोडियो होगा तो उसकी क्या प्रॉब्लम है वो भी उनको पता होगी। मतलब उसमें वो आप ले लिया तो मतलब मैं बुराई नहीं कर रहा हूँ गाड़ी पर जिनको जिनके पास होगा वो पता होगा। तो हमने पाँच हज़ार रुपये में लिया था, उस गाड़ी की इंजन सीज थी इसलिए वो पाँच हज़ार में मिला था। उसको हमने अट्ठाईस सौ रुपये लगाया करके बनवाया। उसके बाद उसमें ये था कि किसी भी वो गड्ढे में जाती थी ना तो वो गाड़ी बंद हो जाती थी। तो मतलब एक बार की स्टोरी मेरे को जो याद है कि मैं भोपाल में ही कैटरिंग का करने गया हुआ था, उस समय तक स्टार्टअप करने के बाद भी ये फेज चल रहा था। तो उस समय रात में मैं आ रहा था लगभग एक डेढ़ बजे, मैं और मेरे को फाउंडर चंदन जी थे। तो उसमें ऐसा हुआ कि वो गाड़ी गड्ढे में गई, वहीं बंद हो गई। अब आप चार घंटे कैटरिंग की जॉब करके आ रहे हो, मतलब एक जो फिजिकल वर्क होता है, मतलब हैट्स ऑफ जो लोग करते हैं उनको काफ़ी टफ होता है, मतलब एक नॉर्मल इंसान के लिए इतना आसान नहीं है।
तो वहाँ पर ऐसा हुआ कि गाड़ी बंद हो गई। जेके रोड जो भोपाल या मध्य प्रदेश में उनको पता होगा, तो जेके रोड में वो गाड़ी बंद हो गई। हमने लगा कि अब धक्का मारने की तो हिम्मत नहीं है, चार किलोमीटर पाँच किलोमीटर। हमने रोड के साइड में गाड़ी खड़ी की, घर चले गए। अगले दिन आए तो पता चला कि गाड़ी भी वहीं रखी हुई है। मतलब अभी भी मैं जहाँ रह रहा हूँ ना, वहीं में मल्टी के नीचे वो गाड़ी अभी भी रखी हुई है। तो उसको अलग सा अटैचमेंट है उसके साथ, भले उसके बाद बाइक आई, कार आई, सारी चीज़ें आई, पर उस स्कूटी के साथ मतलब अभी भी उसका यदि मैं बेच दूँ कहीं तो शायद दो ढाई हज़ार मिल जाए। लेकिन आज भी मतलब मैं इतना अटैचमेंट है उस गाड़ी से कि आज जो भी हैं हम उसी गाड़ी की बदौलत।